स्टार्ट किया जाए। चलिए तो देखो पहला प्रश्न आपके सामने दिया है कि गुप्त शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए, जबकि सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किया? देखो यहाँ पर पूछा गया है कि गुप्त शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए, लेकिन पूछा है जबकि सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किया, ये यहाँ पर आपको जवाब देना है। यहाँ पर इक्यासी नंबर में तो आपका जवाब आ रहा है ए नंबर, कह रहा है कुषाण शासकों ने, कुषाण शासक आपका जवाब आ रहा है। चलिए यहाँ पर कुछ लोगों का जवाब बी भी आया है, याद रखिए इसका राइट आंसर आपका बनेगा कौन सा, बी ए हो जाएगा कुषाण शासकों में। कुषाण शासक में आपके कौन थे, विम कडफिसेस। कौन थे, विम कडफिसेस। हमने आपको बताया भी था कि विम कडफिसेस थे, उन, उसने शुद्ध सोने के सिक्के जारी किया था। ठीक है, ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर। आगे आते हैं, प्रस्ताव अगला है, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली को सल्तनत काल की राजधानी बनाया था? बताइए भाई, किसने दिल्ली को सल्तनत काल की राजधानी बनाया था? पर बताइए बयासी नंबर में, तो बयासी नंबर आपका दिया गया कौन सा आपका है, किसने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी बनाया था? चलिए जवाब यहाँ पर आपका बी आ रहा है, तो आपका जवाब बिल्कुल सही है, आपका इल्तुतमिश आपका जवाब बिल्कुल सही हो जाएगा, इल्तुतमिश आपका हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है भारत में सहायक संधि का प्रयोग वेलेजली से पूर्व डुप्ले ने किया था। वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय राज्य इनमें से कौन सा था? तिरासी का ऑप्शन आपका ए आ रहा है, आपका हैदराबाद आ रहा है। क्या रहा है इसका जवाब बनेगा आपका ए नंबर हैदराबाद। तो आपका जवाब इनमें से आपका सही है, आपका हैदराबाद आपका था। ठीक है, हैदराबाद। आगे आते हैं, प्रस्ताव से अगला पूछा गया है, यहाँ पर कह रहे हैं हमारे सौरमंडल की आकाशगंगा जिसे मंदाकिनी अथवा दुग्ध मेखला अर्थात मिल्की वे कहते हैं, और इसका पूछा गया आकार कैसा है। चलिए चौरासी नंबर बताइए, इसका जो आकार है वो कैसा है? तो याद रखिए ये जो आपका आकार है कैसा है, जवाब आ रहे हैं बी नंबर, तो बिल्कुल सही जवाब है सर्पिलाकार है। कैसा है, सर्पिलाकार, ऑप्शन आपके यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कह रहे हैं ब्राजील धारा दक्षिण अटलांटिक महासागर में है, जो कि पहला पॉइंट आपका सही दिख गया है। दूसरा दिया गया है कि कनारी धारा उत्तरी प्रशांत महासागर, तो याद रखिए कनारी जो धारा है ये आपके उत्तरी आपके उत्तरी प्रशांत महासागर में नहीं है। कनारी धारा जो आपकी याद रखिएगा ये आपकी पड़ती है कहाँ पर, उत्तरी अटलांटिक महासागर में। कहाँ पर, उत्तरी अटलांटिक महासागर है जो कि स्पेन के पास, ठीक है, स्पेन के पास आपकी प्रभावित होती है। तो याद रखिए इसका राइट आंसर आपका जो गलती है सुमेलित नहीं है वो आपका बी वाला आपके यहाँ पर गलती आपकी है। ठीक है, अदर वहीं पर आपका जो गल्फ स्ट्रीम है उत्तरी अटलांटिक महासागर है, अल्गोहास जो आपके है वो आपके हिंद महासागर में है। ठीक है ना, याद रखिएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है? बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है। तो यहाँ पर देखो मेघालय दिया है, मणिपुर दिया है, त्रिपुरा दिया है और आपका असम दिया है। देखा जाए तो ये क्वेश्चन इसी रूप में मिलता है और ऐसे ही आपके ऑप्शन भी होते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका बी नंबर आपका मणिपुर है, ठीक है ना, जो मणिपुर राज्य है, है ना, ये बांग्लादेश के साथ सीमा यहाँ पर नहीं मिलता है। कौन कौन इसके साथ मिलते हैं, तो याद रखिए मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और आपका असम, पश्चिम बंगाल, है ना, ये बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा यहाँ पर लगाते हैं। ठीक है, आगे और अगर ये बोल दे, अगर ये बोल दे कि बांग्लादेश की जो बांग्लादेश के साथ सर्वाधिक सीमा लगी है वो किस राज्य की है, तो वो आपकी किसकी राज्य की है, तो आपकी पश्चिम बंगाल की है, ठीक है ना। आप ये मत सोचिएगा त्रिपुरा तीन ओर से घिरा है, तो भाई त्रिपुरा तीन ओर से घिरा है ना, बांग्लादेश घिरे हुआ है, लेकिन इसकी सीमा आपकी छोटी है, पश्चिम बंगाल की सीमा आपकी बड़ी है। तो याद रखिए सर्वाधिक लंबी सीमा जो आपकी है वो आपकी कह सकते हैं पश्चिम बंगाल की बांग्लादेश के साथ जुड़ी है, ठीक है। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। आगे आते हैं, प्रस्ताव अगला है, मैदानी क्षेत्रों में पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखने के लिए न्यूनतम वनावरण प्रतिशत कितना होना चाहिए। तो देखो हमने आपको वन वाले में बताया भी था कि अगर आपको पर्यावरण को सही रखना है तो एक वन नीति आई थी आपकी 1988 में, ठीक है, कब आई थी, तो आपकी 1988 में आपकी वन नीति आई थी और उसमें से कहा गया था कि अगर अपने पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखना है तो न्यूनतम कम से कम 33 प्रतिशत, कितना, 33 प्रतिशत वन का होना आपका आवश्यक है। वहीं पर जो पर्वतीय क्षेत्र आपका है, पर्वतीय क्षेत्र, वहां पर आपका छाछठ से लेके सड़सठ परसेंट तक आपका वनों का होना आवश्यक है। अगर इतना रहता है तो आपका पर्यावरण बिल्कुल स्वच्छ रहेगा। लेकिन आप देख सकते हैं कि आपकी वन रिपोर्ट आई है, वहां पर आपको यहाँ पर देख सकते हैं इक्कीस पॉइंट आपको दिया है, चौबीस पॉइंट है, मतलब कहाँ इतना पहुंच रहा है, है ना। तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। आगे आते हैं, प्रस्ताव से अगला पूछा गया है, खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है तथा एक खाद्य स्तर से दूसरे खाद्य स्तर में जाने पर ऊर्जा का जो ह्रास होता है वो कितना होता है। तो काफी अच्छा आपका प्रश्न दिया है, खाद्य श्रृंखला से आपका दिया है, मतलब यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि सूर्य से प्राप्त ऊर्जा का प्रवाह होता है वो कैसा होता है, एक दिशी होता है, ठीक है ना। और खाद्य स्तर होता है वो एक स्तर से दूसरे स्तर पर आपको जाता है। तो यहाँ पर जो आपका ह्रास होता है नब्बे परसेंट होता है, कितना होता है, नब्बे परसेंट होता है। नब्बे प्रतिशत ऊर्जा का सदैव क्या होता है, ह्रास होता है, ठीक है ना। और इसके अंदर केवल जो आपके पौधे होते हैं वो दस प्रतिशत ही अपने कह सकते हैं अपने में संचित कर पाते हैं, नब्बे परसेंट ये उपयोग नहीं कर पाते, ये सब जैव क्रियाओं में आदमी हो जाता है, ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, प्रस्ताव से अगला पूछा गया है, संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से जो आपके सही क्रम है वो किस प्रकार से, मतलब जो आपके ये उल्लेख किए गए हैं इन शब्दों का, उनका क्रम पूछा गया है कि कौन से क्रम में उनको रखा गया है, ये क्रम आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर याद रखिए इसका जो जवाब हो जाएगा कौन हो जाएगा, कौन बताएगा इस प्रश्न का जवाब, जो बताएगा सही बताएगा कौन। चलिए तो देखो सबसे पहले जो प्रस्तावना आपकी थी संविधान में वो सार्वभौमिक थी, समाजवादी थी, धर्मनिरपेक्ष थी, फिर आपकी प्रजातांत्रिक थी, ठीक है ना, ये थी ना। लेकिन दो जो आपका बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ उसमें से प्रस्तावना में कुछ परिवर्तन हुए जिसमें धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, अखंडता शब्द आपके जोड़े गए थे। तो इसके अनुसार से जो आपका जवाब आ रहा है वो आपका जवाब कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका जवाब आ गया है, ऑप्शन आपका बन गया है यहाँ पर ए नंबर। सबसे पहले आपका यहाँ पर कौन सा आया है, सार्वभौमिक आ गया, फिर इसके बाद आपका समाजवादी हो गया, फिर धर्मनिरपेक्ष आपका हो जाएगा, फिर प्रजातांत्रिक हो जाएगा। मतलब इसका जो जवाब है आपका इस प्रकार से है। तो आपके प्रस्तावना में इस प्रकार से आपके रखे गए थे शब्दों को, ये क्रम पूछा जाता है छोटे लेवल से लेके बड़े लेवल में, ठीक है। आगे आते हैं, प्रस्ताव से अगला है, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का विकास होता है वैसे वैसे जीडीपी में तृतीय क्षेत्र का अंशदान क्या होता है।
चलिए यहाँ पर नब्बे नंबर का जवाब बताना है और किसी का जवाब गलत नहीं होना चाहिए। इसको हमने काफ़ी अच्छे से आपको बताया भी था, है ना, कि यहाँ पर देखा जाए सर्वाधिक अंशदान जो आपका है किसका है, तृतीय क्षेत्र का है, है ना। तृतीय क्षेत्र में आपका है कि नहीं है। अब जब भाई आपकी अर्थव्यवस्था डेवलप होगी, उसका विकास होगा, जीडीपी बढ़ेगा और जीडीपी बढ़ेगा तो भाई तृतीय क्षेत्र तो क्या होगा, ऑटोमेटिक बढ़ेगा, तभी तो जीडीपी बढ़ रही है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सर्वाधिक आपका रहेगा, मतलब कुल मिला के इसका जो आपका राइट आंसर किया जाएगा वो आपका बन जाएगा यहाँ पर सी नंबर, बढ़ता है, ठीक है। क्या हो जाएगा, बढ़ता है, ऑप्शन आपका सी आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से यहाँ पर सुमेलित करना है, ठीक है ना। थोड़ा सा वीडियो को क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, एक क्वेश्चन में यहाँ पर बड़ा क्वेश्चन है, इस कारण इस प्रकार से आपको करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर देखो दिया गया है कि आपसे एम एस स्वामीनाथन का जो संबंध किससे है, तो आपकी हरित क्रांति से, इसका आपका थ्री हो जाएगा। सुनते रहिए, अगर नहीं दिख रहा है सुनते रहिए। और एल के झा का जो संबंध है वो आपकी किससे है, तो आपकी कराधान से आपका संबंध है, तो इनका संबंध कराधान से है। सी टी कुरियन का जो संबंध है वो आपके किससे है, मतलब पीजी कुरियन होना चाहिए था, इसका आपका दुग्ध क्रांति से है। मोरारजी देसाई का जो संबंध है वो बैंकों पर सामाजिक नियंत्रण से, इसका आपका वन हो जाएगा। तो तीन चार दो एक, तीन चार दो एक आपका कहाँ पर है, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर देख लीजिए, अगर आपको नहीं दिख रहा था तो इस प्रकार से आप यहाँ पर मिलान कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता है कहलाता है। वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता है क्या कहलाता है भाई, क्या कहलाता है, तो ये आपका होता है कौन, तो भौतिक परिवर्तन। क्या होता है, वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता उसे आपको बोलते हैं भौतिक परिवर्तन कहते हैं। ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। क्लियर हो गया, क्योंकि रासायनिक परिवर्तन तो हो नहीं रहा है। आगे आते हैं, प्रश्न आपसे पूछा गया है, धातुओं का वह गुण जिसमें उन्हें खींचकर तारों के रूप में परिवर्तित करते हैं उसे क्या कहते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कोई अगर धातु है, मान लीजिए आपकी ये सरिया है, और इसे अगर आपको खींच कर क्या करना है, बड़ा करना है, और जब बड़ा करना है तो इसे क्या कहेंगे, तो इसको बोलते हैं तन्यता। क्या बोलते हैं, तन्यता बोलते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बनेगा सी नंबर, तन्यता हो जाता है ना। कोई अगर सरिया आपकी मान लो दो मीटर की है और उसे आप पतला करके इतना बड़ा कर दो, इतना बड़ा कर दो, तो क्या हो जाएगा, तन्यता हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा तन्यता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मानव हृदय का दाहिना भाग रक्त प्राप्त करता है। ये बताइए मनुष्य का जो हृदय होता है और हृदय का जो दाहिना भाग होता है उस वाले भाग में बताइए रक्त जो होता है वो शुद्ध होता है या अशुद्ध होता है, कैसा आपका होता है या मिश्रित होता है। चलिए बताइए भाई कैसा आपका होता है। चलिए भाई यहाँ पर जवाब आ रहा है बी नंबर। चलिए बी नंबर आ रहा है तो याद रखिए इसका जो जवाब है बिल्कुल सही है कि जो मानव हृदय है उसका दाहिना भाग जो होता है उसमें क्या होता है, तो अशुद्ध रक्त प्राप्त करता है। कैसा होता है, अशुद्ध रक्त आपका प्राप्त करता है, ठीक है, मानव हृदय के इस भाग में, ठीक है ना, जो कि आपने नाम सुना होगा महाशिरा एवं निम्न महाशिरा द्वारा शरीर का ऑक्सीकृत आपका रक्त आपका आता है, ठीक है, याद रहेगा। अगर ये पूछे कि मनुष्य का जो आपका हृदय होता है वो कैसा होता है, तो आप क्या कह सकते हैं, चार कोष्ठी होता है, ठीक है, चार कोष्ठी होता है। आगे बढ़ते हैं, द्रव चलित लिफ्ट किस सिद्धांत पर कार्य करती है। द्रव चलित जो लिफ्ट है वो कैसे कार्य करेगी, हमने इसको कई बार बताया कि मान लीजिए आपका कोई लिफ्ट है या कह सकते हैं कि जो आपका जैक होता है ना गाड़ी को उठाने वाला, तो वो कार्य करता है किस प्रकार से, तो उसमें जो आपका प्रेशर होता है वो सभी दिशाओं पर क्या होता है, समान आपका लगता है। तो ये जो आपका होता है कौन सा होता है पंचानवे में? चलिए जवाब आ रहा है पास्कल, बिल्कुल सही जवाब है, पास्कल के नियम पर कार्य करते हैं, ठीक है। चाहे आपका यहाँ पर हाइड्रोलिक जैक होते हैं या द्रव चलित आपका लिफ्ट हो गया, कोई भी होता है, अगर द्रव से संबंधित आपका यहाँ पर कोई भी आपका है ऐसा सिद्धांत है, वो पास्कल के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है ना। मतलब इसमें जो प्रेशर होता है वो सभी दिशाओं में बराबर लगता है, इस कारण से मेहनत नहीं लगती है और आसानी से कार्य भी पूरा हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, सर्व और वाली शब्द किस खेल से जुड़े हैं? सर्व और वाली जो जुड़े हैं वो किस खेल से जुड़े हैं? इनका जो संबंध है किससे है? इनका संबंध है आपके टेनिस से। किससे संबंध है? तो आपके टेनिस से संबंधित आपके जुड़े हैं, मतलब टेनिस से खेलने की आपकी क्या है, एक आपकी शैली है, ठीक है ना। यहाँ पर जवाब बन जाएगा आपका ए नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? रामकृष्ण मिशन का जो मुख्यालय है वो आपके कहाँ पर स्थित है? तो सबसे पहले बात आना चाहिए कि रामकृष्ण मिशन की जो आपकी स्थापना हुई थी वो किसने और कब किया था? तो यहाँ पर याद रखिए अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में आपके स्वामी विवेकानंद ने किया था, ठीक है, स्वामी विवेकानंद ने किया था। अब यहाँ पर बात आती है कि कहाँ पर आपकी, तो बेलूर मठ, आपने नाम सुना होगा बेलूर मठ, है ना, बेलूर मठ जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पर दिया गया है सी नंबर। ये जो आपका पड़ता है कहाँ पर है? तो आपके पश्चिम बंगाल में पड़ता है, पश्चिम बंगाल में आपको पड़ता है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, पहली डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना परिचालन कब शुरू किया था? पहली डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना परिचालन कब शुरू किया था? चलिए 98 का जवाब दीजिए, 98 का जवाब देना है। पहला परिचालन जो शुरू किया था याद रखिएगा, इसका जवाब हो जाएगा आपका ए नंबर 1616 में। कब? 1616 ईस्वी से शुरू किया था और उन्होंने भारत के त्रावणकोर में अपनी पहली फैक्ट्री आपकी लगाई थी, ठीक है ना। और श्री रामपुर, श्री रामपुर आपका है, उनका मुख्य केंद्र था श्री रामपुर, ठीक है ना। और आपको पता है कि जो आपके अंग्रेज थे, अंग्रेज है ना, तो कह सकते हैं उनको अपनी फैक्ट्रियां भी बेच दिया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, भारत में 30 जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? भारत में 30 जनवरी को जो मनाया जाता है वो कौन सा दिन होता है? सभी को पता होगा, है ना, सभी को पता है। तो चलिए लॉक कर दीजिए जल्दी से। चलिए यहाँ पर आ रहा है ऑप्शन आपका बी, शहीद दिवस, बिल्कुल जवाब है। यहाँ पर 30 जो जनवरी है उसमें से शहीद दिवस को मनाया जाता है आपका 30। और इसमें हुआ क्या था, तो 30 जनवरी 1948 को, याद रखिएगा 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की आपकी हत्या हुई थी। अन्य यहाँ पर देखा जाए, है ना, क्लियर हो गया। चलिए तो आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे पूछा गया है अगला क्वेश्चन, कह रहा है कि माइकोप्लाज्मा के कारण होने वाली बीमारी का पता करें। ये बताइए माइकोप्लाज्मा के कारण जो आपकी बीमारी होती है वो आपकी कौन सी बीमारी हो जाती है? यहाँ पर जवाब सही कौन हो जाएगा, तो माइकोप्लाज्मा ये आपके फलों से संबंधित है, आपकी बॉडी से संबंधित आपकी नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जवाब कौन सा हो जाएगा, कह रहे हैं लॉक करिए ऑप्शन यहाँ पर। चलिए भाई लॉक करिए ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, चलिए तो चलिए यहाँ पर आपका हंड्रेड का जो जवाब बनेगा वो आपका हो जाएगा, इसे बैंगन का विकास मतलब जो कम हो जाता है, इसका ऑप्शन बनेगा ए नंबर कि बैंगन का छोटा पत्ता, मतलब इसका जवाब बनेगा ए नंबर, बैंगन का छोटा पत्ता होता है, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, बैंगन का विकास कम हो जाता है, ठीक है, और फल भी क्या होते हैं तो आपके छोटे छोटे के फल होने लगते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? चलिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान ये आपका है कहाँ पर स्थित है। चलिए यहाँ पर जवाब देना है, सही जवाब इनमें से कौन हो जाएगा। चलिए एक सौ एक का जवाब देना है, सभी को आना चाहिए। चलिए यहाँ पर जवाब आ रहा है ऑप्शन यहाँ पर आपका डी नंबर, और कहीं पर चलिए डी नंबर को लॉक करते हैं, ये आपके मनीला में है। मनीला की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपका क्या बनेगा, फिलीपींस, ठीक है, फिलीपींस में है। स्थापना जो आपकी इसकी हुई थी वो आपकी कब हुई थी, तो आपके 1960 में। कब? 1960 में इसकी स्थापना की गई थी। आगे बढ़ते हैं, अल्बर्ट आइंस्टीन को किसके लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? अल्बर्ट आइंस्टीन को किसके लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए, यहाँ पर जवाब देना है और जवाब भी यहाँ पर आ रहे हैं विद्युत चुंबकीय प्रभाव। विद्युत चुंबकीय प्रभाव या इसे हम लोग बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव। क्या बोलते हैं? फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव बोलते हैं, या इसे हम लोग प्रकाश विद्युत मतलब प्रकाश विद्युत प्रभाव बोलते हैं। तो इसका जो जवाब बनेगा वो आपका बनेगा ए नंबर, ठीक है, ए नंबर आपका हो जाएगा। जो कि यहाँ पर देख लीजिए, हमने बताया भी था एक दिन कि आपके 1921 में इनके लिए आपका नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कठोर जल में अधिक मात्रा में मौजूद होता है? मतलब आपका जो कठोर जल होता है, क्या होता है? कठोर जल होता है। तो भाई कठोर जल आपका होता है, उसमें क्या क्या मौजूद होता है, उसमें से मौजूद क्या होता है? तो यहाँ पर याद रखिए कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट और कार्बोनेट, है ना। कुल मिला के देखा जाए तो यहाँ पर आपका कैल्शियम और आपका क्या दिया है, मैग्नीशियम। कैल्शियम और मैग्नीशियम जवाब आपका ए आ रहा है, तो जवाब बिल्कुल सही है, कैल्शियम और मैग्नीशियम आपका जवाब राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है एक साधारण उपकरण है जिसका उपयोग इलेक्ट्रिक सर्किट को वियोजित करने या इसे पूरा करने के लिए किया जाता है। यहाँ पर जो ऑप्शन भरा जाएगा वो क्या भर दिया जाए कि आपका जवाब हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो सर्किट को वियोजित करने के लिए, मतलब उसको मान लो अगर कहीं किसी करंट करंट लग जाए तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, यही बोलोगे ना स्विच को ऑन कर दो या स्विच को बंद कर दो। तो यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा बनेगा डी नंबर, स्विच हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन भरेंगे कि स्विच एक साधारण उपकरण है जिसका उपयोग इलेक्ट्रिक सर्किट को वियोजित करने या पूरा करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा हाइबर प्रोसेस का उपयोग करके उत्पादित किया जाता है। आपने इंटर में अगर साइंस लिया होगा, है ना, या हाई स्कूल में भी आपको पढ़ा, आपने पढ़ा ही होगा, हाइबर विधि से जो प्रयोग होता है, हाइबर विधि के माध्यम से जो आ, कह सकते बनता है वो क्या बनती है, हाइबर विधि से अमोनिया होती है। बिल्कुल सही जवाब है, याद रखिए अमोनिया का उत्पादन किया जाता है, अमोनिया उत्पादन होती है जो कि हाइबर प्रोसेस से आपका होती है हाइबर, ठीक है ना, याद रहेगा। और इसमें कह सकते हैं कि नाइट्रोजन जो आपका होता है उसका स्थिरीकरण करके कृत्रिम प्रक्रम आपका होता है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है पुणे में, पुणे में कृषि मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? पुणे में कृषि मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई थी?
चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए, इसका राइट आंसर कौन हो जाएगा? चलिए यहाँ पर 106 नंबर आपका जवाब आ रहा है। तो यहाँ पर आपका जवाब है पुणे में कृषि मौसम विज्ञान संस्थान की स्थापना की गई थी। आपके ऑप्शन कौन हो जाएगा भाई? यहाँ पर जवाब आ रहा है ए नंबर आ रहा है, और भी कोई है? चलिए देखो यहाँ पर जो आपका ये पॉइंट आपके दिए हैं ना, ये पॉइंट कोई ऑप्शन में नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर याद रखिएगा कि ये आपकी 1928 में, कब? 1928, याद रखिए 1928 में ये आपकी स्थापना हुई थी। सबसे पहले आपकी कहाँ हुई थी? तो आपकी 1875 में, ठीक है, 1875 में सबसे पहले आपके कोलकाता में आपकी हुई थी, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर जो आपका दिया है उन्नीस सौ आपकी कब? तो 1928 में ये आपके पुणे में आपकी आपकी हुई थी। इनमें से कोई ऑप्शन आपका यहाँ पर मैच नहीं कर रहा है, ठीक है, इनमें से कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, याद रखिएगा, ठीक है, 1928 होगा, ठीक है। और वहीं पर अगर हम आपको बता दें कि आपके शिमला में है ना, शिमला में आपकी हुई थी, एक शिमला में हुई थी 1905 में। देखो हमने बताया था मौसम विभाग जो आपका है, है ना, ये जो मौसम विभाग है ये परिवर्तन होता रहा है। पहले कोलकाता में था, ठीक है, कोलकाता के बाद आपके शिमला में गया, 1905 में शिमला में हुआ, 1928 में आपके पुणे में गया, और इसके बाद आपके 1944 में, अगर हम आपसे पूछे कि वर्तमान में कहाँ है, तो आपके 1944 से, 1944 से कहाँ पर आपके है, दिल्ली है। तो अब क्या हो गया है, 1944 से तो आपके दिल्ली हो गया है। तो ये परिवर्तन आपको हमेशा रहता है, याद रहेगा। चलिए ऑप्शन में नहीं दिया है तो क्या करेंगे, तो भी आप कुछ भी झोंकते आइए, कोई दिक्कत नहीं होगा, है ना। जब नहीं दिया है तो कोई दिक्कत यहाँ नहीं है, आपको ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर लगा देना है, ठीक है, जो कि आपका उन्नीस सौ अट्ठाईस आपका दिया गया है, वैसे आपका अट्ठाईस के हिसाब से कौन हो जाएगा, बत्तीस आपका हो जाएगा, बत्तीस नहीं आपका तीस दिया है, ऐसा कुछ नहीं है। जब आपका प्रश्न गलत है तो उसमें अपने अकॉर्डिंग हम क्या बोल देंगे, अपने अकॉर्डिंग थोड़ा हम बोल देंगे कि नहीं क्या हो जाएगा। चलिए बताइए भाई, पुस्तक दिया है फंगी एंड प्लांट डिजीज के लेखक कौन है? यहाँ पर दिया है पुस्तक फंगी एंड प्लांट डिजीज के जो लेखक हैं वो आपके कौन हैं? तो बड़ा अजीब सा नाम है, ये आपके कौन है? तो इसके आपके मतलब देखो, इसका मतलब क्या होता है, कवक और पौधों के रोग। इसका जो मतलब है ना, इसका जो मतलब है, इसका मतलब होता है पौधे और आपके किसके, कवक और पौधे के रोग आपका ये है, ठीक है। डॉक्टर एक थे मुकुंद, ठीक है, कौन थे आपके, डॉक्टर मुकुंद थे। इसका ऑप्शन बनेगा B number, doctor B B Mukund, Mukundar, क्या नाम है, मुदुंकर, मुदुंकुर, ये आपके हैं, ठीक है। ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आ गया है है ना, तो एक आधे प्रश्न आप छोड़ भी दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पूरे के पूरे चक्कर में पड़ जाओगे तो भी और दिक्कत होगा। चलिए कह रहा आपसे पैठन जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? यहाँ पर बताइए, पैठन जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? लाइक शेयर भी कर दीजिए, जो लोग जुड़े हैं अभी अभी आए हैं, बाद में आए हैं, वो लोग लाइक शेयर भी करते रहिए, साथ में पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, शेयर भी करते रहिए। चलिए 108 नंबर आपका दिया है पैठन जल विद्युत परियोजना। याद रखिए ये आपकी पड़ती है महाराष्ट्र में। कहाँ पड़ती है? आपके महाराष्ट्र में पड़ती है, महाराष्ट्र में। अच्छा, इसका हम एक नया नाम बताएं तो आप लोग जान जाओगे, इसका नया नाम बताएंगे तो आप लोग जान जाओगे, जायकवाड़ी परियोजना। आपने सुना है जायकवाड़ी? तो आपने सुना होगा ना, जायकवाड़ी जो परियोजना है, जायकवाड़ी परियोजना है, उसी का ही नाम पैठन जल विद्युत परियोजना है, ठीक है ना। अब आप समझ गए होंगे कि जायकवाड़ी परियोजना कहाँ, तो आपके महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में आपकी गोदावरी नदी पर आपका निर्मित है, है ना। अब आपको पॉइंट याद हो गया होगा, तो आगे बढ़ते हैं। नया पॉइंट आपको मिला था, इस पॉइंट को नोट करना है।
आपसे शतरंज की ग्रांड मास्टर होने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी है? शतरंज की ग्रांड मास्टर होने वाली पहली भारतीय महिला कौन सी थी? चलिए यहाँ पर एक सौ नौ नंबर में, एक सौ नौ नंबर में कौन सा बनेगा? तो यहाँ पर भारतीय महिला एस आपकी विजय लक्ष्मी थी। कौन थी? एस विजय लक्ष्मी थी। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, एस विजय लक्ष्मी आपका जवाब यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है ना। वो कहाँ की थी? तो आपकी मद्रास की रहने वाली थी, ठीक है। कहाँ की थी? तो आपकी मद्रास की रहने वाली थी। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ आपके सेवेंटी नाइन में, ठीक है, इनका जन्म हुआ था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, प्रश्न आपसे अगला है, निम्न में से किसे सांख्यिकी का जनक कहा जाता है? सांख्यिकी का जो जनक कहा जाता है वो किसे कहा जाता है? चलिए यहाँ पर दिया गया है आर ए फिशर या पियर्सन या बॉडिस्टन या ए एल बॉली। जवाब क्या बनेगा? काफ़ी लोग कहते थे सर टफ लाइए क्वेश्चन, जो पैटर्न है थोड़ा सा बदलिए, है ना, अच्छा पैटर्न लाइए। अब देखिए यहाँ पर अच्छा पैटर्न है इसलिए लो-, लोग रुकते नहीं हैं, है ना। हमें पता है क्योंकि कठिन चीज़ पढ़ने के लिए बोलते तो सभी हैं, लेकिन पढ़ने के लिए बोल दिया जाए कि भाई पढ़ो तो फिर पढ़ते नहीं हैं। पढ़ते वही चीज़ है जो सरल होता है, लेकिन बोलते हैं, बोलेंगे जरूर ये पैटर्न को बदलिए, पैटर्न को बदलिए, है ना। चलिए बताइए, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? कितने वर्षों के लिए होती है? हमने मतलब आपको हो गया कैग, है ना। नियंत्रक महालेखा परीक्षा मतलब होता है कैग, मतलब जो वित्त संबंधी आपका कारोबार होता है वो यही दे-, रेख देख करता है, ठीक है ना। और ये जो आपका रिपोर्ट होता है वो आपको राष्ट्रपति को देता है, ठीक है ना। और इसकी जो नियुक्ति की जाती है वो कितने दिनों को होती है? यहाँ पर आपका जवाब क्या बनेगा? पाँच वर्ष हो गया, छः वर्ष होगा, पाँच वर्ष हो गया, छह वर्ष होगा, छह वर्ष होगा। चलिए हम लॉक कर देते हैं ऑप्शन सी को, आपका छह वर्ष होता है, ठीक है ना। मतलब देखा जाए तो ये जो आपका वित्त संबंधी है, मतलब जो वित्त है उसका संरक्षक या लेखा परीक्षक में जो आपका विभाग का मुखिया बोला जाता है, इसी को बोला जाता है, ठीक है। चलिए और यहाँ पर आगे आते हैं, प्रस्ताव से पूछा गया है, मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासक इनमें से कौन थी? चलिए इस प्रश्न का तो जवाब आप दे ही सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए एक सौ बारह का जवाब आ रहा है, कह रहे हैं ऑप्शन बनेगा बी नंबर। तो चलिए ऑप्शन लॉक कर देते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा रजिया सुल्तान। अच्छा रजिया सुल्तान जो बेटी थी वो किसकी थी? तो बेटी थी आपकी इल्तुतमिश की, है ना, इल्तुतमिश की आपकी पुत्री थी कि नहीं, है ना। और देखा जाए तो इसने शासन चलाने के लिए पुरुषों के आकार से यहाँ पर कह सकते हैं, जैसे आपका होता है ना कुबा कोट पहन कर आना, इस प्रकार से आपकी आती थी, ठीक है। और लगभग ये जो आपका कौन सा समय चालीस, चालीस का मतलब कह सकते हैं बारह सौ चालीस, बारह सौ चालीस में डाकुओं द्वारा कहा जाता है कि इसकी हत्या कर दी गई थी आपके कैथल के पास, ठीक है, कैथल के पास। इसका विवाह किसके साथ हुआ था? तो आपके अल्तुनिया के साथ हुआ था, ठीक है, जो कि इसका विरोधी था, इसका विरोधी था, मगर, मगर वो कह सकते हैं रजिया सुल्तान ने सोचा कि चलो शादी कर लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी और कहीं ना कहीं हमारी रक्षा हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रस्ताव से अगला पूछा गया है यार भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? 113 का जवाब देना है। 113 नंबर में तो आपको पता है कि आपके लॉर्ड विलियम बेंटिंक, कौन आपके हैं? लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जो कि आपका जवाब ए नंबर आपका बिल्कुल सही दिया गया है, है ना। इनका जो समय पीरियड है वो आपका 1828 से लेकर 1835 तक था। एक सबसे एक महत्वपूर्ण एक पॉइंट होता है कि आपके भारत में जो आपका सती प्रथा थी, है ना, अठारह सौ उनतीस में, है ना, अठारह सौ उनतीस में राजा राम मोहन राय के सहयोग से कह सकते हैं सती प्रथा को भी इन्होंने ही समाप्त किया था। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, लेकिन सहयोग किससे लिया था? तो राजा राम मोहन राय के सहयोग से इन्होंने सती प्रथा को समाप्त किया था अठारह सौ उनतीस में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, भारत के कितने राज्य नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? चलिए अब ये बताइए कि भारत के कितने राज्य हैं जो नेपाल के साथ आपका सीमा साझा करते हैं? चलिए यहाँ पर एक सौ चौदह का जवाब देना है, एक सौ चौदह नंबर में। चलिए किसी को आ रहा है तो जवाब दीजिएगा। यहाँ पर जवाब आ रहा है बी नंबर। चलिए यहाँ पर सी नंबर आ रहा है आठ, तो भाई आठ तो आपका नहीं होगा, आठ तो यहाँ पर नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो आपका जवाब है वो आपका डी जरूर हो जाएगा। इसमें से आपके होते हैं पाँच, कौन कौन से होते हैं? तो उत्तराखंड हो गया, फिर उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया और आपका सिक्किम हो गया। कुल मिला के इतने आपके होते हैं पाँच। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से आपकी ली गई? समवर्ती सूची जो आपकी ली गई है कहाँ से ली गई है? तो आपकी ली गई है आपके ऑस्ट्रेलिया से। कहाँ से ली गई है? आपके ऑस्ट्रेलिया से आपकी ली गई है। ठीक है ना, याद रहेगा। चलिए अब संख्या कितनी हो गई है? तो वर्तमान में इसकी जो संख्या है समवर्ती सूची की वो कितनी है? तो आपके कह सकते हैं कि बावन हो गई है ना, आपकी बावन हो गई है, पहले सैंतालीस हुआ करती थी। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे सर्वोच्च न्यायालय में उठा सकता है? मतलब कह सकते हैं मूलभूत अधिकार मतलब वह मौलिक अधिकार, और मौलिक अधिकार जो होते हैं उनको गारंटी अधिकार भी बोलते हैं। अगर हम आपसे बोलें कि आपके संविधान में गारंटी क्या है, गारंटी क्या है, तो गारंटी जो आपकी दी गई है वो आपकी दी गई किसके, तो मूल अधिकार को बोला जाता है गारंटी अधिकार। ठीक है, अगर नहीं पढ़ा है तो आज पढ़ लीजिएगा कि मौलिक अधिकार को मूलभूत भी कहते हैं और मूलभूत को हम लोग गारंटी अधिकार भी कहते हैं। ठीक है ना, तो याद रखिएगा अगर आपके मौलिक अधिकारों में किसी प्रकार का हनन होता है तो ऐसी स्थिति में रिट के माध्यम से आप कहां जा सकते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, आर्टिकल बत्तीस के तहत आप जा सकते हैं। ठीक है ना, अगर आप सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाना चाहते हैं तब क्या होगा, मान लो सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा पा रहे हैं तब आपको हो जाएगा क्या कि आपके पास एक ऑप्शन दिया गया है हाई कोर्ट में जाने के लिए दो सौ छब्बीस, आर्टिकल दो सौ छब्बीस के तहत आप हाई कोर्ट में जा सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, दो सौ छब्बीस होगा भाई, दो सौ चौबीस नहीं होगा। ठीक है, ट्विंकल गुप्ता जी दो सौ छब्बीस होगा, दो सौ चौबीस नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, गांधी जी दांडी यात्रा निम्न में से किसका उदाहरण है? बताइए भाई, गांधी जी ने दांडी यात्रा किया था, दांडी यात्रा किया था, हमने आपको बताया भी था कि आपकी उन्नीस सौ तीस में, कब, तो आपके बारह मार्च, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस में इन्होंने प्रारंभ किया था और छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को संकेत रूप से गए थे। कुल मिला के देखा जाए ये सविनय अवज्ञा आंदोलन यहीं से प्रारंभ होता है। किसका? सविनय अवज्ञा आंदोलन, मतलब ऑप्शन आपका हो जाएगा बी, आपका राइट हो जाएगा। क्लियर हो गया होगा। तो क्या निम्न में से किसने मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात किया? मनसबदारी हमने कल भी आपको बताया था रात दस बजे वाले में, मनसब का मतलब होता है कि आपके सवार और जात से होता है। ठीक है ना, अगर किसी के पास घोड़े अगर ज्यादा होते हैं तो वो सबसे शक्तिशाली उस समय का हुआ करता है। ठीक है ना, घोड़े और जात में जो आपका अकबर था, अकबर के समय की जो पी प्रशासन थी वो सबसे बेस्ट आपकी थी मनसबदारी व्यवस्था। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा कौन सा, बी नंबर आपका हो जाएगा, जो कि देखा जाए यह व्यवस्था आपकी दशमलव पद्धति पर आपकी आधारित है। ठीक है ना, जात और आपके कह सकते हैं सवार। ठीक है, आगे आते हैं, हिमालय पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? जो आपका हिमालय पर्वत श्रृंखला है एक उदाहरण किसका है?
इसमें से जो आपके कह सकते हैं कि आपका जो पर्वत है किस प्रकार का है, अवशिष्ट है, ब्लॉक है, वलित है या ज्वालामुखी है। क्या जवाब बनेगा इसका? जवाब क्या बनेगा एक सौ उन्नीस नंबर में? तो याद रखिए ये कैसी है, तो आपकी मोड़दार। कैसी है? मोड़दार है, या इसे हम लोग बोलते क्या है, वलित पर्वत बोलते हैं। तो इसे बोलते हैं हम लोग वलित पर्वत, या कह सकते हैं इसे मोड़दार। हमने आपको बताया था कि जो आपकी यहाँ पर जो आपकी कौन सी प्लेट है, ये आपकी अफ्रीकन प्लेट आपकी थी, ठीक है ना। यहाँ पर जो आपकी कौन सी प्लेट है, आपकी चाइना प्लेट है। ये यहाँ पर आया जहाँ पर टेथिस सागर हुआ करता था, ठीक है। कौन सा सागर? टेथित, टेथिस, ठीक है ना, वहां पर आया। तो यहाँ पर जो मलबा था क्या हुआ, ऊपर को उठ गया, है ना, ऊपर को उठ गया। इस कारण से क्या होता है, वलित हो जाता है, या इसे हम लोग बोल देते हैं मोड़दार बोल देते हैं, ठीक है ना। ये पॉइंट आपको याद रहेगा। चलिए आगे आते हैं, अगला प्रश्न आपका दिया है न्यूरॉन क्या है। ये आपकी बायोलॉजी से क्वेश्चन दिया है, न्यूरॉन क्या है, न्यूरॉन क्या होती है। तो याद रखिए बॉडी में, बॉडी में जो आपकी आधारभूत इकाई है, आपकी बॉडी की जो आधारभूत इकाई है वो आपकी न्यूरॉन होता है। न्यूरॉन मतलब बोल सकते हैं तो आपने सुना होगा तंत्रिका कोशिका। क्या होती है? तंत्रिका कोशिका होती है। तो यहां पर जवाब हो जाए कौन सा, सी, आपका तंत्रिका, तंत्रिका तंत्रिकी आधारभूत आपकी इकाई है। क्लियर हो गया है। आज टेस्ट पेपर भी आपका अच्छा है और ऐसा ही टेस्ट पेपर उम्मीद है कि आपको आएगा, ज़्यादा कठिन नहीं होगा, लगभग यही लेवल आपका हो सकता है, ठीक है ना। सभी लोग लाइक शेयर जरूर करें, जो लोग बाद में जुड़े हैं, जो लोग बाद में जुड़े हैं लाइक शेयर जरूर करें, ठीक है। चलिए, और कह रहा है गुर्दे की स्पंदन इकाई कौन सी होती है? गुर्दे की जो स्पंदन इकाई होती है वो क्या होती है? तो देखो गुर्दा होता है, हमने बताया था गुर्दा जैसा आपका होता है, इसमें असंख्य मतलब करोड़ों आपकी छोटी छोटी शाखाएं होती हैं, ठीक है ना। मतलब कह सकते हैं ये जो आपकी होती है इसे नेफ्रॉन कहते हैं। क्या बोलते हैं? नेफ्रॉन कहते हैं। इसका ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर, आपकी नेफ्रॉन हो जाएगा, ठीक है। आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है जो कि कह रहा है आपसे यहाँ पर कि भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ पर हुआ है। चलिए एक सौ बाईस नंबर आपको जवाब देना है, एक सौ बाईस नंबर कह रहा आपसे जो संघीय शब्द है इसका जो प्रयोग हुआ है भारतीय संविधान में वो आपके कह सकते हैं कहाँ पर हुआ है। चलिए जवाब यहाँ पर एक सौ बाईस नंबर दिया गया है, एक सौ बाईस का ऑप्शन ए आ रहा है। चलिए याद रखिएगा कह रहा है प्रस्तावना में दिया है, याद रखिएगा आपके प्रस्तावना में नहीं है, ना ही कहीं पर आपका है, ठीक है ना। इस पॉइंट को याद रखिएगा कि जो भारतीय संघ है, संघ शब्द का नाम जरूर मिला है, ठीक है, क्या है, संघ शब्द जरूर है, लेकिन संघीय शब्द का प्रयोग आपके भारतीय संविधान में कहीं भी नहीं किया गया है। इसका राइट आंसर आपका बनेगा डी, कि आपके भारतीय संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहीं भी आपका नहीं हुआ है, ठीक है ना। भारत राज्यों का संघ है अर्थात यूनियन है, अर्थात संघ का प्रयोग जरूर किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है सर करंट अफेयर की, तो सर करंट अफेयर की जो क्लास होती है वो सुबह मॉर्निंग में होती है, ठीक है। मॉर्निंग में आपको आठ बज के पंद्रह मिनट में क्लास होगी, ठीक है। चलिए दिया गया है निम्नलिखित में से अधिकतम जैव विविधता किसमें होती है? अधिकतम जैव विविधता जो आपकी होती है वो आपकी किसमें होती है, किसमें होती है? तो भाई जहां पर ज्यादा क्षेत्र होगा वहीं की तो बात करेंगे। और ये जो आपका क्षेत्र कौन सा है, तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है, कौन सा है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र आपका है, इस पर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। वैसे भी हमने आपको बताया जैसे आपका होता है समुद्र होता है सबसे ज्यादा, ठीक है ना, तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र आपका यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। और आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि निम्न में से अफ्रीका का कौन सा एक देश ओपेक का सदस्य नहीं है। ओपेक आपके यहाँ पर कह सकते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन है, अर्थात एक संगठन है, है ना, जो कि यहाँ पर जो तेल होता है ना, तेल, जो तेल निर्यातक देश होते हैं ना, उनका एक संगठन है। और इसकी स्थापना हुई थी 1960 में। कब? 1960 में इसकी स्थापना की गई थी और इसके 12 सदस्य हैं, ठीक है, 12 हैं, ठीक है। और लेकिन यहाँ पर दक्षिण अफ्रीका जो है, डी नंबर, दक्षिण अफ्रीका जो आपका है इसमें से आपका शामिल नहीं है, याद रखिएगा। अगर क्वेश्चन ये पूछे कि ओपेक का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है, ओपेक का जो मुख्यालय है वो आपके कहाँ पर है, तो ये पड़ता है आपके कहाँ पर, तो ओपेक का मुख्यालय आपको पड़ता है वियना में। कहाँ पड़ता है? वियना में आपका हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर वियना आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है? चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए, किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा के रूप में मनाते हैं? 125 का जवाब देना है, 125 नंबर में सभी का जवाब बिल्कुल सही होना चाहिए, बिल्कुल जवाब आ चुका है। आपका अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाते हैं आपके 2 अक्टूबर। 2 अक्टूबर को जो आपकी जयंती होती है किसकी होती है भाई? जयंती किसकी होती है? तो अहिंसा दिवस मतलब गांधी जी हो जाएगा। और भी किसी की होती है कि नहीं होती है? उस दिन आपके गांधी जी की भी होती है, है ना। यहाँ पर लाल बहादुर शास्त्री भी आ गया है, ट्विंकल गुप्ता कह रहे हैं लाल बहादुर शास्त्री, बहुत अच्छे। चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपका पूछा गया है, लठमार होली के लिए निम्न से कौन सा स्थान आपका प्रसिद्ध है? लठमार होली दिया है और लठमार होली के लिए कौन सा होता है? तो आपको यूपी जीके में हमने बहुत पढ़ाया है कि आपका जो बरसाना है, क्या है आपका बरसाना है, ऑप्शन बन जाएगा आपका बी नंबर, बरसाना हो जाएगा। क्लियर हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। और आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, भारत का पहला वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन, मतलब कह सकते हैं कि ग्लोबल मोबिलिटी समिति, ये जो आपका आयोजित किया गया था, ये कहाँ किया गया था? ये भारत का पहला वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन है ना, ठीक है ना। और याद रखिए ये जो आपका है ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका नई दिल्ली, कहाँ पर होगा? नई दिल्ली आपका हो जाएगा, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा नई दिल्ली में। अगर हम आपसे बात करें कि जो नीति आयोग है, कौन है आपका है? नीति आयोग द्वारा ये भारत का पहला वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन किया गया था। कब? तो आपके 2018 में, ठीक है, 2018 में किया गया था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गंगा नदी के जल ग्रहण क्षेत्र में हरित क्षेत्र को बढ़ाने और मृदा अपरदन को रोकने के लिए निम्न में से किस योजना की शुरुआत की गई? तो अभी आपने देखा था गंगा नदी के जल ग्रहण है ना, जहां से बहुत दूर से आपका पानी भी आता है, है ना, और उस क्षेत्र को और बाढ़ से बचाने के लिए और हरित क्षेत्र को बढ़ाने के लिए बहुत ऐसी हुई मतलब मृदा अपरदन को रोकने के लिए ये शुरुआत की गई थी। कौन सी? यहाँ पर जवाब आ रहा है, कह रहे हैं इसका जवाब जो बनेगा वो आपका बनेगा गंगा हरितमा योजना। कौन सी है? गंगा हरितमा योजना है। गंगा हरितमा योजना जो आपकी कौन सी है? ये आपका बी है, बी नंबर आपका है। और ये चलाई गई थी जो कि कह सकते हैं आपकी चौदह गांव, ठीक है, गंगा के किनारे बसे जिले जो आपके थे चौदह गांवों को शामिल इसमें से किया गया था, ठीक है। और ये किया किसने था? उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया था, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया था।
आगे बातें हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, काफी लोगों को जवाब आ गया है, देखते ही जवाब दे देते हैं, क्या बात है। कह रहे हैं पेनिसिलिन निम्न से किससे प्राप्त की जाती है? जो पेनिसिलिन होती है जिसकी खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था, है ना। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि पेनिसिलिन की जो खोज किया किसने किया, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था, ठीक है ना। जो कि कह सकते हैं किससे प्राप्त होती है, ये जो आपकी प्राप्त होती है, याद रखिएगा यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा कौन सा है, शैवाल है, कवक है, कौन सा है, डी नंबर। यहाँ पर याद रखिए एक सौ उनतीस का ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर आपका फंजई बोल देते हैं या फफूंदी बोल देते हैं, है ना। ऑप्शन डी हो जाएगा कवक, या कह सकते हैं फंजई, या कह सकते हैं फफूंदी बोल देते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया था? भाषाई आधार पर राज्यों का जो पुनर्गठन किया गया ये कब किया गया? पुनर्गठन दिया गया है, है ना, पुनर्गठन दिया है, और ये किया गया था कब? तो आपके 1956 को। कब? 1956 को। ऑप्शन बी हो जाएगा 1956 आपका राइट यहाँ पर आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। जिसमें से क्या हुआ था, तो आपके 14 राज्य, किसमें 14 राज्य आपके स्थापित हुए थे और आपके 6 केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया गया था। पहला जो आपका बना था भाषाई आधार पर वो आपका आंध्र प्रदेश बना था। क्लियर हो गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा इनमें से कौन सी है, जवाब दीजिएगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा आपने कई बार पढ़ा भी है, है ना। देखो नए लोग आते रहें, लाइक करते रहें, शेयर भी करते रहें, ठीक है, और शेयर भी करते रहें। चलिए 31 का जवाब देना है आप लोगों को। यहाँ पर बताना है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा आपकी क्या है, अंतर्राष्ट्रीय जो तिथि रेखा है वो आपकी कौन सी है। जवाब दे रहे हैं बी नंबर, तो बिल्कुल सही जवाब है जो आपकी 180 है, है ना। 180 जो आपकी रेखा है यही तो आपको निर्धारित करती है ना तिथि, वही तो निर्धारित करती है ना। तो यह रेखा आपकी कहाँ से जाती है, तो प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है, ठीक है। आगे आते हैं प्रशांत, देखो ये रेखा कैसी है, ये सभी रेखा आपकी काल्पनिक रेखाएं हैं, ऐसा नहीं कि रस्सी लेके यहाँ पर चले गए हैं और बोले कि यहाँ से बॉर्डर बना दिया, ये सब काल्पनिक रेखाएं हैं, ठीक है। आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, दूध किसके कारण खट्टा हो जाता है? दूध किसके कारण खट्टा हो जाता है? तो याद रखिए उसमें से एक अम्ल होता है कौन सा, और हमने आपको बताया भी था दूध के साथ जब भी कोई भी चीज आएगी, जब भी कोई भी चीज आएगी वहां पर दूध से संबंधित लैक्टिक शब्द आपका जरूर होगा। क्या होगा? लैक्टिक शब्द आपको जरूर मिलेगा, चाहे मिठाई बनाई गई हो, चाहे सतुआ बनाया गया हो, चाहे कुछ हो, वहां पर आपको लैक्टिक शब्द आपको मिलेगा। अगर दूध से बनी कोई चीज है तो आपका यहाँ पर लैक्टिक अम्ल आपका हो जाएगा बी नंबर। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, अम्ल वर्षा का कारण क्या है? अम्ल वर्षा का कारण क्या है? यहाँ पर 33 नंबर। तो भाई अम्ल वर्षा क्या होती है? तो हम लोग कह सकते हैं जब वायुमंडल में क्या होती है, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड जब मिलते हैं, जब सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड मिलते हैं तो इनके मिलने से क्या होता है, सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल बन जाते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो इसका जो जवाब है वह कौन सा हो जाएगा? तो जवाब भाई बी दे रहे हैं और कुछ लोग जवाब यहाँ पर सी भी दे रहे हैं, दोनों जवाब तो एक साथ आपके हो ही नहीं सकते हैं। मतलब आपका जो जवाब है वो आपका बन जाएगा राइट आंसर आपका बी, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड ये आपके बन जाएंगे, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है वर्ष उन्नीस में कांग्रेस और मुस्लिम लीग का जो संयुक्त अधिवेशन हुआ था वो कहाँ हुआ था? देख सकते हैं ये जो आपका प्रश्न है बहुत ही आईएमपी है, हमेशा पूछा जाता है। ऐसा नहीं है कि आपका ये बिल्कुल सरल है, सरल नहीं है, हमेशा पूछा जाने की वजह से ये कह सकते हैं सरल आपका हो चुका है, ठीक है ना। और ये 1916 में आपकी कह सकते हैं अधिवेशन हुआ था और इसी अधिवेशन में मुस्लिम लीग और आपकी कांग्रेस दोनों आपके गले मिल लिए थे। गले मतलब कह सकते हैं समझौता हुआ था। कहाँ पर? तो आपकी लखनऊ में। लखनऊ में यहाँ पर इस समय जो आपकी अध्यक्ष थी वो आपकी कौन थी? तो अंबिका चरण मजूमदार। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो आपकी 1916 में कांग्रेस मुस्लिम जब पास में आए, इनके जो अध्यक्ष थे लखनऊ वाले में अंबिका चरण मजूमदार थी, ठीक है ना। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। अगला है गदर पार्टी के मुख्यालय कहाँ था? हमने कल भी इस प्रश्न को बताया भी था। गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो आपके अमेरिका में। अमेरिका में अगर बोले तो कौन सा? सैन फ्रांसिस्को में, ठीक है, सैन फ्रांसिस्को में है। गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो आपके 1913 में आपकी इसकी स्थापना हुई थी। किसने किया था? लाला हरदयाल ने किया था, लाला हरदयाल ने, है ना। और एक कह सकते हैं कि एक पत्र भी निकाला गया था, कौन? गदर नामक आपका पत्र भी निकाला गया था। क्लियर हो गया है, तो बस आगे बढ़ लेते हैं। प्रस्ताव से अगला है, शून्यकाल संसदीय व्यवस्था किस देश की आपकी देन है? मतलब आपके भारत के संविधान में एक शब्द आपने सुना होगा, शून्यकाल। शून्यकाल क्या होता है? जैसे आपको कह सकते हैं कि आपका कार्यवाह शुरू हो गया, 11 से 12 हो गया, फिर 12 की जो आपका एक के बीच होता है तो आपका शून्यकाल आपका होता है, ठीक है ना। कुल मिला के देखा जाए लगभग 15 मिनट का ठहराव आपका होता है इसमें से। लेकिन मैक्सिमम अगर क्वेश्चन ये पूछे कि शून्यकाल का अधिकतम समय कितना हो सकता है, तो अधिकतम समय आपका एक घंटा हो सकता है, ये भी नोट कर लीजिएगा, ठीक है। एक घंटा आपका अधिकतम समय आपका हो सकता है। जो आपका शून्य है ये आपके कहाँ का देन है? तो यहाँ पर जवाब दे रहे हैं ब्रिटेन का। भाई याद रखिए ब्रिटेन का नहीं है, शून्य काल जो आपका है वो आपके कहाँ से है? तो आपके भारत की देन है। आपके पास जो भारत है ना, इसकी देन है आपके शून्यकाल। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है, गलती मत करिएगा। चलिए आगे आते हैं, प्रस्ताव से अगला पूछा गया है, कह रहा है झूम कृषि कहाँ पर की जाती है? झूम कृषि जो आपकी की जाती है वो आपकी कहाँ पर की जाती है? और कभी-कभी आपने सुना होगा, इसका नाम सुना होगा क्या? तो आपने सुना होगा स्थानांतरित खेती, है ना। स्थानांतरित खेती भी आपने सुना होगा। मतलब जो जनजाति लोग होते हैं वो क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए जंगल है, इस जंगल क्या करते हैं, काटते रहते हैं, काट देते हैं, फिर इसको साफ सुथरा करके उसमें कृषि लगा देते हैं, फिर क्या होता है, इसको फसल काट लेंगे और इसके बाद दूसरी दूसरी जगह चले जाएंगे। तो मतलब ये होती है आपके पूर्वोत्तर क्षेत्र में। कहाँ पर? पूर्वोत्तर क्षेत्र में, जो कि आपका जवाब कौन हो जाएगा? उत्तर पूर्व। उत्तर पूर्व कहाँ है? उत्तर पूर्व ऑप्शन सी, उत्तर पूर्व आपके भारत में, अर्थात कह सकते हैं पूर्वोत्तर भारत में आपकी की जाती है, ठीक है ना। और आगे आते हैं, प्रस्ताव से पूछा गया है, हथनी कुंड बैराज किस नदी पर आपका बना है? हथनी कुंड बैराज आपके कहाँ पर है, ये आपको देना है। सही जवाब इनमें से कौन हो जाएगा? चलिए यहाँ पर कह रहे हैं भारत की प्रेस की देन है। भैया भारत में प्रेस की देन नहीं है, ये तो प्रेस की जो देन है वो पुर्तगाली लोग आए थे, हैं, भारत में प्रेस की जो आए थे पुर्तगाली लेके आए थे। चलिए यहाँ बताइए हथनी कुंड बैराज किस नदी पर बना है? एक सौ अड़तीस नंबर में, एक सौ अड़तीस नंबर जवाब दीजिए। हथनी कुंड जो आपका बांध है वो कहाँ पर है? आपकी यमुना में है, चंबल में है, गंडक में है या अलकनंदा में है? आपने पढ़ा भी होगा और आज आपको मिल गया है, तो याद रखिए हथनी कुंड आपका कहाँ पर है? आपका आ रहा है ए नंबर, आपके यमुना में है। कहाँ पर है? आपके यमुना में हो जाएगा, यमुना नदी आपका हो जाएगा, ठीक है।
चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपसे पूछा है फुल्लर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? फुल्लर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? फुल्लर झील के बारे में बताइए, फुल्लर झील। चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए, सही जवाब इनमें से कौन हो जाएगा? सही जवाब देना है फुल्लर झील भारत के किस राज्य में है? फुल्लर झील भारत के किस राज्य में है? यहाँ पर जवाब देना है एक सौ उनतालीस नंबर। किसी का गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि हमने यूपी जीके में बहुत बार पढ़ाया है, यूपी जीके में बहुत बार पढ़ाया है। चलिए जवाब भाई आ चुके हैं, कह रहे हैं इसका ऑप्शन बनेगा ए नंबर, बिल्कुल सही जवाब है। आपके फुल्लर झील कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में पड़ती है पीलीभीत। कहाँ पड़ती है? पीलीभीत। आपने नाम सुना है, ये नेपाल के बॉर्डर को छूता है, ठीक है, नेपाल के बॉर्डर को छूता है तो आपकी पीलीभीत में है। और यहीं से एक नदी है, कौन सी नदी है? तो गोमती नदी निकली है, याद रखिए गोमती नदी जो आपकी है, गोमती नदी, गोमती नदी आपकी पीलीभीत से ही आपकी निकली है, ठीक है, याद रहेगा, याद रहेगा, याद रहेगा। चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली जो आपकी है वो आपकी कौन सी हो जाएगी? यहाँ पर 140 की अगर हम बात करते हैं तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? ये है आपकी शारदा नहर। कौन सी आपकी प्रणाली है? तो आपकी शारदा नहर प्रणाली ये उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली आपकी हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पर हो जाएगा बी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपने सॉल्व किया आपके कह सकते हैं पूरे के पूरे 60 प्रश्न, और कह सकते हैं कि यहाँ पर कितना आप लोगों का स्कोर रहा है, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा कि आपका जो स्कोर रहा है वो कितना स्कोर आपका रहा है।